सीकर जिले के पचार गांव में मुख्य बस स्टैंड से मुख्य बाजार के बीच लोक देवता रामदेव जी महाराज का मंदिर मौजूद है। इस मंदिर का निर्माण 1932 में करवाया गया था। जानकारी के अनुसार यह मंदिर उस समय का सबसे बड़ा मंदिर था। लोक देवता रामदेव जी महाराज के अधिकांश मंदिरों में कामड़ समाज के लोग पुजारी होते हैं। कामड़ों के रामदेव जी महाराज आराध्य देव है, लेकिन इस मंदिर में गढ़वाल समाज के पुजारी कई दशकों से मंदिर में पूजा कर रहे हैं। अनुसूचित जाति व जनजाति वर्ग के लोग रामदेव जी महाराज को अधिक मानते हैं। इसके साथ ही मुस्लिम वर्ग के लोग भी रामदेव जी महाराज की पूजा अर्चना करते हैं। जानकारी के अनुसार इस मंदिर का निर्माण 19वीं सदी में हुआ था। मंदिर पुजारी प्रहलाद गढ़वाल ने बताया कि इस मंदिर का निर्माण 1932 में हुआ था। इस मंदिर को बनाने में मजदूरों का बड़ा सहयोग रहा है। क्षेत्र सहित आसपास के मजदूर वर्तमान पाकिस्तान क्षेत्र लाहौर में काम करने के लिए जाते थे। ऐसे में जब भी वह टोली बनाकर लाहौर जाते थे तो जैसलमेर में स्थित रामदेव जी महाराज के दर्शन जरूर करते थे। ऐसे में धीरे धीरे मजदूरों की रामदेव जी महाराज के प्रति आस्था बढ़ने लगी। मजदूरों ने जब रामदेव जी महाराज के मंदिर पुजारी को गांव के बारे में बताया तो उन्होंने गांव में एक रामदेव जी महाराज का मंदिर बनाने की सलाह दी, जिसके बाद मजदूर अपने रोज की कमाई का 10 परसेंट हिस्सा मंदिर निर्माण के लिए रखने लगे। करीब एक साल पैसा बचाने के बाद गांव में रामदेव जी महाराज का मंदिर बनाया गया। यह उस समय का क्षेत्र का सबसे बड़ा मंदिर था। रामदेव जी महाराज भक्त विक्रम मीणा ने बताया कि हिंदू धर्म के साथ साथ मुस्लिम धर्म के लोग भी रामदेव जी महाराज की पूजा करते हैं। मुस्लिम धर्म के लोग बाबा रामदेव को रामसा पीर का अवतार मानते हैं, इस कारण वे बाबा रामदेव जी की पूजा करते हैं। यहाँ प्रत्येक माह की दसवीं को भजन संध्या का आयोजन भी होता है, जिसमें हिंदू व मुस्लिम धर्म के लोग भजन कीर्तन करते हैं।
सीकर जिले के गांव पचार में Rajasthan के प्रमुख लोक देवताओं में से माने जाने वाले बाबा रामसा पीर का एक प्राचीन मंदिर पचार गांव में है, जो कि आज़ादी से पहले का मंदिर है। यहाँ पे काफ़ी संख्या में भादवे के महीने में श्रद्धालु आते हैं और बाबा के दरबार में शीश झुकाते हैं। बाबा ने कई श्रद्धालुओं की मंशा भी पूरी की है। रामसा पीर का यह मंदिर काफ़ी।
के पचार गांव में बाबा रामदेव का ये प्राचीन मंदिर है। करीब माना जाता है करीब ये आज़ादी से पहले का है, 1940 से के करीब बता रहे जैसे बुजुर्ग लोग हैं वो। और यहाँ पे जो भी श्रद्धालु आते हैं उनकी मनसा पूरी होती है। अपने मन से जो भी उनके पास कुछ होता है वो चढ़ा के जाते हैं। और हर महीने मतलब हर भादवे के महीने में यहाँ भजन कीर्तन का आयोजन किया जाता है और जो भी श्रद्धालु आते हैं उनकी इच्छा पूरी होती है।